बिहार की सरकार ने जो जातीय जनगणना कल हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जन्म दिवस पे और लाल बहादुर शास्त्री जिनका नारा जय जवान जय किसान का था, उस दिन जो है जातीय जनगणना उजागर करी, जिससे कि देश की राजनीतिक दिशा और लोगों को ये पता लगेगा कि हमारे देश की ऐसी पॉपुलेशन भी है जिसको किसी भी प्रकार से दरकिनार नहीं किया जा सकता, चाहे वो राजनीतिक रूप से हो, चाहे आर्थिक रूप से हो, चाहे वो सामाजिक रूप से हो। 1931 में पहली जाति जन, जन, जनगणना हुई थी। उस टाइम बावन परसेंट आबादी जो है वो दर्शाई गई थी। उसके बाद 1941 में हुई, जिसको सार्वजनिक नहीं किया गया। 2011 में Caste Census हुआ, जिसके बारे में rahul गांधी जी ने, मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने और अनेक मंचों से कई लोगों ने ये कई बार इस बात के लिए दबाव डाला गया कि आप उसको उजागर करें, लेकिन भाजपा पता नहीं किस बात से डर रही है कि 2011 की जाति जनगणना को उजागर नहीं कर रहे हैं। अभी जो जातीय जनगणना हुई है उसमें अगर आप देखेंगे कि जो पिछड़ा वर्ग की आबादी है वो तिरसठ परसेंट दर्शाई गई है, यानी करीबन 11% का जंप है आबादी के अंदर। और जो हमारे जो आरएसएस के बंधु हैं, इन्होंने अनेकों पीआईएल द्वारा हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में जो जाति जनगणना बिहार की गवर्नमेंट कर रही थी उसको रोकने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। एक बार उनको स्टे भी मिल गया था, लेकिन हाई कोर्ट ने उस स्टे को हटाया। सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको बदस्तूर जो है उसी तरीके से अपनी राय रखी कि देश के अंदर जब तक जातीय जनगणना नहीं होगी, डाटा नहीं होगा तो काम चल नहीं सकता। आपने देखा होगा कि बहुत सारी पिटीशन जो हैं पंचायती राज के अंदर हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने ओबीसी की जो है आरक्षण पर जो है रोक लगा दी। पूछा कि भी डाटा दो तो डाटा नहीं। जब तक डाटा नहीं होगा, अभी जो तिरसठ परसेंट जो पॉपुलेशन है ये करीबन 215 जातियां हैं। कई कम से कम 113 जातियां ऐसी हैं जिनकी आबादी ज़ीरो पॉइंट से नीचे है। तो उनके बारे में, उनके बारे में कौन सोचेगा? अनेकों जो योजनाएं हैं जो बनानी है हमने, चाहे वो हमारे शेड्यूल्ड कास्ट के भाई हों, चाहे हमारे ओबीसी के भाई हों, इवन जो ईडब्ल्यूएस के लोग हैं उनका भी तो सर्वेक्षण हुआ है। इसमें क्यों केवल ओबीसी का थोड़ा ना हुआ है। उसमें जो गरीब लोग हैं उनको फ़ायदा मिलेगा इस बिहार के अंदर, उनके लिए पॉलिसीज़ बनेंगी, हाउसिंग पॉलिसीज़ है, किसके पास कच्चा मकान है, किसके पास मोटरसाइकिल है, किसके पास पक्का मकान है, किसके पास कार है, किसके पास आर्थिक स्थिति की किसकी कैसी है, राजनीतिक रूप से कौन कितना प्रभावशाली है, शैक्षणिक रूप से क्या व्यवस्था है जिन जातियों की, और सामाजिक रूप से कितना दबाया जा रहा है। बहुत सारी ऐसे हमारे पिछड़ा वर्ग के लोग हों और इवन शेड्यूल्ड कास्ट में ऐसे आबादी हैं जो विधायक एमएलए नहीं बन सकते, तो उनको जो है सरकार के पास जब डाटा होगा, किसी को एमएलसी बना सकते हैं, किसी को राज्यसभा में ले जा सकते हैं। और जो आंकड़े जो पेश किए हैं बिहार ने, उससे जो है भाजपा घबराहट में आ गई है। और प्रधानमंत्री कहते हैं इससे जो है सामाजिक व्यवस्था बिगड़ेगी, और कांग्रेस जो है जात, जातिगत बातें करके एक पाप कर रही है। अभी बयान दिया, कल बयान दिया उन्होंने, पाप कर रही है। पाप है क्या? इससे बड़ा पुण्य और क्या हो सकता है? इससे बड़ा पुण्य क्या हो सकता है कि आप आर्थिक रूप से जो कमज़ोर लोग हैं उनको आप, उनके बारे में आप पता कर रहे हो, उनकी व्यवस्था क्या है, उनको आप क्या, कौन सी ओबीसी का अलग डिपार्टमेंट बनाने के बारे में जो हमारा जो हमारा प्लेनरी सेशन हुआ था एआईसीसी का, वहाँ पर बाकायदा इस बात के बारे में जो है ये बाकायदा ये कहा गया था कि हम लोग जो हैं ओबीसी का अलग डिपार्टमेंट बनाएंगे ताकि उनके लिए योजनाएं बन सकें। इवन जो है जो मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने एक चिट्ठी भी लिखी थी प्रधानमंत्री मोदी जी को 16 अप्रैल 2023 को कि आप Caste Census करवाएं जिससे कि डाटा हमें मिल सके। हम कई राज्य सरकार जैसे आपका छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, वहाँ पर जो आरक्षण 14 परसेंट है वो 27 परसेंट के लिए बिल भेजा हुआ है। गवर्नर के पास छः महीने से बिल को लिए बैठे हैं। क्यों लिए बैठे हुए हैं? इसके बारे में भारतीय जनता पार्टी या राष्ट्रपति जी के पास जो है या प्रधानमंत्री जी या गृह मंत्री जी बोले उनको कि बिल लिए क्यों बैठे हैं, या फिर उनकी जो सोच जो है पिछड़ा वर्ग विरोधी है। और 16 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री जी ने ना हमारे rahul गांधी जी ने प्रधानमंत्री को चैलेंज किया था कि आप जो है Caste Census 2011 में जो हुआ था उसको पब्लिक करें ताकि जो 50 परसेंट का जो कैप लगा रखा है उससे ज़्यादा जा सकें। देखिए, वैसे तो इंदिरा गांधी, इंदिरा साहनी जो एक जजमेंट आई थी उसमें 50 परसेंट को हम को, को क्रॉस नहीं कर सकते थे, लेकिन एक पांच बेंच की जज ने ईडब्ल्यूएस को 10 परसेंट रिजर्वेशन के लिए जो है इजाज़त दे दी, तो जम तो वैसे कर गए, 50 परसेंट को 60 परसेंट तो वैसे ही हो गया। जिन प्रदेशों में 50 परसेंट का कैप था वहाँ 10 परसेंट जब ईडब्ल्यूएस को दिया तो 60 परसेंट तो हो ही गया। फिर वो इंदिरा साहनी का जो, जो जजमेंट है उसको तो ओवररूल कर दिया ना। तो अब जो है अगर आरक्षण वहाँ बढ़ाया जा रहा है तो उसको रोका क्यों जा रहा है? इसका जवाब भारतीय जनता पार्टी दे। आप देखेंगे अभी जो है हमारे जो केंद्र शासित जो हमारे राज्य हैं, जो जहां भाजपा है, उनको छात्रवृत्ति नहीं दिया, नहीं दी जा रही। और आपका जो बीएचयू है उसमें ओबीसी के फंड से एक भी छात्रावास तैयार नहीं किया गया। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में एक भी छात्रावास नहीं तैयार किया गया जहां ओबीसी को ठहरने की कोई ज़रूरत हो। rahul गांधी जी ने कहा था तीन हमारे सचिव हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में चौवालीस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनमें केवल नौ प्रोफेसर्स हैं, केवल नौ प्रोफेसर्स हैं। जुडिशरी में हमारी भागीदारी मात्र चार परसेंट है, एसोसिएट प्रोफेसर्स दो परसेंट हैं। शैक्षणिक तौर पे उसका कारण ये है क्रीमी लेयर लगा दिया, और क्रीमी लेयर लगा दिया कितना, आठ लाख। अब आज के ज़माने में आठ लाख इस युग के अंदर जहाँ पर इतनी महंगाई हो रही है और ये कहते हैं पर कैपिटा इनकम हमारी बढ़ रही है, तो आठ लाख का कैप तो बहुत ही कम है। इसको कम से कम चौदह पंद्रह सोलह लाख होना चाहिए, ताकि हमारे लोगों को क्या होता है कि हमारी सीट बढ़ती नहीं है, उसमें जनरल कैटेगरी के लोगों को घुसा देते हैं, चाहे वो प्रोफेसर प्रोफेसर हो यूनिवर्सिटी में, चाहे आपके। और नीट परीक्षा में तो आज तक ओबीसी का आरक्षण ही लागू नहीं किया। देखो कमाल की बात है ये, जो तिरसठ परसेंट जिस, जिसकी आबादी है, जिसकी अभी तो बिहार की आई है, अगर पूरे देश की होगी तो हो सकता है वहाँ पर, जैसे पहले हम कहते थे बावन परसेंट थी, हो सकता है कि वहाँ पर भी हमारी अट्ठावन परसेंट हो जाए, उनसठ परसेंट हो जाए, फिफ्टी नाइन परसेंट हो सकती है। तो क्या हम लोग जो हैं ओबीसी का राष्ट्रीय चेयरमैन होने के नाते मैं <clears throat> Bharatiya Janata party से पूछना चाहता हूं कि जो भाजपा शासित राज्य हैं वहाँ पिछड़ी जातियों को छात्रवृत्ति क्यों नहीं मिलती? इसका जवाब दे भारतीय जनता पार्टी के लोग के जो मुख्यमंत्री हैं। न्यायमालि-, न्यायपालिका में हमारी भागीदारी नहीं है। एमएसएमई जो उसमें जो मुद्रा लोन है, जो छोटे मध्यम वर्ग के जो उद्योग हैं, उसमें जो है लोन देने का प्रावधान नहीं है ओबीसी के जो लोग हैं। और देखिए राज, राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के पांच सदस्यों की नियुक्तियां इन्होंने नियुक्तियां पूरी आज तक नहीं करी हैं। अब तक केवल एक अध्यक्ष है और एक सदस्य है, केवल दो नियुक्त लोग नियुक्त किए हैं जो राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग है, जिसमें पांच सदस्यों की नियुक्तियां अठारह महीने से अब तक लंबित पड़ी हुई हैं। अरे जब आपका राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग उसको ही आप पूरा नहीं कर रहे, मोदी जी कहते हैं मैं ओबीसी हूं, तेली हूँ मैं। भैया नकल, नकली ओबीसी हैं। अगर सही मायने में उनको अगर वो चाहते हैं ओबीसी का भला तो Caste Census करवाएं, छात्रों को छात्रवृत्ति दिलवाएं। हमारी पार्टी ने जो अभी हमारा अधिवेशन हुआ था रायपुर के अंदर, वहाँ ये फैसला लिया हमने कि अगर हम लोग, ये हमारा रायपुर में हुआ था हमारा, उधर हम लोगों ने ये फैसला ले लिया था पहले ही कि अगर महिला आरक्षण अगर हम लेके आएंगे 2024 में, अगर हमारी सरकार बनती है तो हम जो है जातीय जनगणना हम करवाएंगे, Caste Census पूरे देश में करवाएंगे। ये बात कांग्रेस पार्टी ने जब भारत जोड़ो यात्रा के अंदर rahul गांधी जी जब लोगों के बीच में गए तो उनको S C, S T, O B C की जो, जो महत्व है, जो उनकी भा-, जो जिस राज्य में S C, S T, O B C minority नहीं है वहाँ हमारी सरकार सत्ता में नहीं है। चाहे आपका यूपी लगा लीजिए, चाहे उड़ीसा लगा लीजिए, बहुत सारे राज्य मैं आपको बता सकता हूँ। 2010 के अंदर हमारा महिला आरक्षण बिल राज्यसभा में तो पास हो गया था, लेकिन राष्ट्र इसमें लोकसभा में क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि हमने S C, S T, O B C minority जो महिलाएं थीं उनको 33% आरक्षण देने का प्रावधान नहीं किया था, जिसकी वजह से जो ज-, अ, नेता थे हमारे, जो हमारे, अ, यूपीए के जो पार्टनर्स थे, चाहे वो डीएमके थी, चाहे वो आरजेडी थी, चाहे समाजवादी पार्टी थी, उन लोगों ने हमारा साथ नहीं दिया। वरना तो rahul गांधी जी का सपना सोनिया गांधी जी पू-, पूरा करना चाहती थी, राज्यसभा में हम पास ही क्यों करते? अब जो ये इसके अलावा जो है मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने ये भी फैसला लिया था कि हम इंडियन जुडिशियल सर्विस लेके आएंगे, जैसे यूपीएससी की तर्ज के ऊपर इंडियन जुडिशियल सर्विस लेके आएंगे, जिसमें एग्ज़ाम होंगे और एग्ज़ाम के अंदर जैसे यूपीएससी में एग्ज़ाम होते हैं, जुडिशियल सर्विसेज के एग्ज़ाम होंगे और उनमें से जो पास होंगे उसको जो कॉलेजियम सिस्टम समाप्त नहीं करेंगे, कॉलेजियम सिस्टम जो उनमें से S C, S T, O B C minority के लिए रिजर्वेशन करेंगे, उसमें से जो कॉलेजियम सिस्टम जिसको सिलेक्ट करेगा वो जज बन जाएगा। तो हमारे जो पिछड़ा वर्ग के लोग हैं, S C, S T, O B C के लोग हैं, उनको जो है मौका मिलेगा।
जुडिशरी में आने का, आपके अन्य जगह आने का, हायर एजुकेशन में हमें आरक्षण देने की हमने बात करी है। हम कल जो है, मैं आपको बताना चाहूँगा, कांग्रेस कमेटी ने, वर्किंग कमेटी ने एक रेजोल्यूशन हैदराबाद में दो सोलह सितंबर 2023 को ये बात कह दी थी कि सबसे ज़्यादा कारण है चौदह करोड़ जो देश के सबसे गरीब लोग हैं, उनको जो है आज तक राशन नहीं दिया गया। चालीस करोड़ लोग ऐसे हैं और उनको देने का प्रावधान हमारी पार्टी करेगी। चौदह करोड़ ऐसे लोग हैं जिनको आज भी भोजन नहीं मिल रहा है। ये खाद्य आपूर्ति सुरक्षा बिल कौन लेके आया था? कांग्रेस पार्टी लेके आई थी, जिसका ये ढंडोरा पीट रहे हैं। सोनिया गांधी जी की सोच थी, राइट टू एजुकेशन जो है वो उनकी सोच थी। और मोदी जी ने जो वर्किंग कमेटी ने जो फैसला लिया था उसको मोदी गवर्नमेंट ने कहा कि हम Caste Census नहीं करवाएंगे। उसके बारे में इन्होंने Caste Census के बारे में बिल्कुल खामोश बैठे हुए हैं। आज तक Caste Census जो 2021 में होना था वो क्यों नहीं किया इन लोगों ने? फिर जब इन्होंने ये बिल पास किया, इन्होंने बिल पास किया, कल हमने एक हमने कल मेमोरेंडम दिया राष्ट्रपति को, जिसमें हमने बाकायदा ये कहा है कि 1989 में देखो वीपी सिंह ने केवल घोषणा की थी मंडल कमीशन की, और 1989 में 33% रिजर्वेशन पंचायती राज में लाने का काम किया तो कांग्रेस पार्टी ने किया। उस वक्त भी जो है ये बिल राज्यसभा में रह गया था, पास होता हुआ सात वोटों की वजह से, इसलिए नहीं हो पाया, वरना तो ये इंट्रोड्यूस हो ही गया था राजीव गांधी के समय में। और जो आरक्षण है, रिजर्वेशन है, हमने अभी जो इन्होंने बिल पास किया, कांग्रेस ने रोड़ा, इवन तमाम विपक्ष ने यूनियनमसली जो है ये बिल पास किया और कहा कि 33% आरक्षण मिलना चाहिए, और अनेकों अमेंडमेंट लेके आए। डीएमके ने दिया, कांग्रेस पार्टी से राहुल गांधी जी ने, सोनिया गांधी जी ने, मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने, on the floor of the house पे समाजवादी पार्टी से आपके अपना दल जो इनका खुद का खट-, घटक है, उन्होंने ये मांग उठाई कि आप, हमने बिल पास कर दिया है, लेकिन आप अमेंडमेंट लेके आए कि S C, S T, OBC, minority महिलाओं को आप आरक्षण दें।
अगर आप आरक्षण नहीं दे रहे हैं तो आप ये एक सबसे बड़ा गुनाह है कि आप देश की जो 80 परसेंट आबादी है, जो महिलाएँ राजनीतिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से जनरल कैटेगरी की महिलाओं का मुकाबला नहीं कर सकती हैं, उन लोगों को आप जगह दो, आरक्षण दो, कोटे के अंदर कोटा दो। इन्होंने एस सी एस टी को जो आरक्षण दिया है, जो एस सी एस टी के जो एम बनते हैं वहाँ दिया है, लेकिन जो थर्टी परसेंट जो आरक्षण दिया है उसमें सारा जनरल कर दिया। यानी बैकडोर एंट्री से संघ, जो संघ की जो सोच है उसको इम्प्लीमेंट किया है। हमने राष्ट्रपति जी को ये लिखा है कि साहब जो है आप इसके बारे में विचार करें और जितनी भी हमारी ओबीसी, एसटी, एसटी माइनॉरिटी की महिलाएँ, इनको जो है आप निर्देश दें प्रधानमंत्री को कि वो जो है लागू करें, ताकि हमारी जो महिलाएँ हैं जो हर प्रकार से पिछड़ी हुई हैं। देखिए इससे लाभ क्या होगा, लाभ क्या होगा? लाभ ये होगा कि जो मैं आपको बताना चाह रहा था, मैं अगर हम Caste Census कर लेते हैं तो जो सबसे गरीब तबका है उसके लिए पॉलिसीज नहीं बनेंगी, उनके लिए एजुकेशन के अंदर स्कॉलरशिप का प्रावधान कर सकते हैं, उनके लिए मकान बनाने की बात हम कर सकते हैं, जिनका हमें पता है कच्चे मकान, उनके लिए पक्के मकान का बजट हम प्रोविजन कर सकते हैं। Caste Census केवल जातिगत जनगणना की बात नहीं है, इसका मकसद ये है कि तमाम चीज़ें, पूरा डाटा हो हमारे पास। आपको हैरानगी होगी कि हरियाणा में छः परसेंट, छः लाख की क्रीमी लेयर कर दिया, उसमें सैलरी भी डाल दी, सैलरी भी डाल दी और जो इनकम है क्लास फोर के एम्प्लॉय वो भी डाल दिया। तो आप मुझे बताएँ क्लास फोर के बच्चे को क्या आरक्षण मिल जाएगा? हरियाणा में तो क्लर्क के बच्चे को भी के आरक्षण नहीं मिलेगा, तो आरक्षण का लाभ किसको मिलेगा? वो जनरल कैटेगरी को मिलेगा, क्योंकि वो सीटें भरेंगे नहीं, वो जनरल कैटेगरी को दे देंगे। तो ये जिस तरीके से ये लोग का, कार्य कर रहे हैं, इवन जो तमाम राज्य हैं, तो हमारा जो मामला जो है 2010 के अंदर भी राज्यसभा में बिल हमारा पास हो गया था, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया। आज भी हम लोग जो हैं विनती करना चाहते हैं प्रधानमंत्री जी से, ये आप ना कहें कि बिहार में जो Caste Census हुआ है एक बहुत बड़ा पाप हुआ है। ये पाप नहीं हुआ है, ये पुण्य का काम हुआ है। जो गरीब वर्ग के लोग हैं, जो वंचित समाज है, जो बहुजन समाज है, S C S T OBC minority के लोगों के फायदे के लिए कार्य किया है। प्राइवेट सेक्टर में भी हमारा जो रायपुर का जो अधिवेशन हुआ था, हमने ये भी कहा था <clears throat> कि प्राइवेट सेक्टर में भी हम आरक्षण का प्रावधान करेंगे, क्योंकि ये निजीकरण करे जा रहे हैं, रेलवे का, बंदरगाह का, एयरपोर्ट का, इन सब का जो है निजीकरण करे जा रहे हैं। तो हमने ये भी विचार किया, रेजोल्यूशन पास हुआ बाकायदा ये कह के कि हम निजी क्षेत्र में भी और हायर एजुकेशन में भी और महिला आरक्षण में भी हम लोग ये लागू करेंगे। ये मैंने आप लोगों से कहना था। और हमने अपनी जो पार्टी के जो पोस्ट हैं उसमें भी 50% पोस्ट हमने S C S T OBC minority के लोगों के लिए रखा है। ये मैंने आप लोगों से बात कहनी थी। बाकी अगर कोई बात अगर आप कोई पूछना चाहते हैं या आपको कोई शंका, अगर मैंने कोई ऐसी बात कही हो जो गरीब वंचित समाज, बहुजन समाज के लोगों के बारे में rahul जी ने तो बाकायदा ये बताया था कि 90 में से केवल 3 सचिव हैं। मैं तो कह रहा हूँ ना ना प्रोफेसर हैं, ना हमें इंडस्ट्रीज़ में जो हमारे जो ना हमारा डिपार्ट ओबीसी का अलग डिपार्टमेंट है। ओबीसी के लोगों को इन्होंने केवल जैसे हाथी के दांत दिखाने वाले दूसरे होते हैं और खाने वाले दूसरे होते हैं, वो हाल कर रखा है। उसमें सेंट्रल इलेक्शन कमेटी में, सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड में चेहरे दिखा देते हैं ओबीसी के, उनके लिए करते कुछ नहीं है।